दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। और जैसा कि आपको पता है कि हमारे यूट्यूब चैनल पर जो है Uttarakhand Gk की क्लास चल रही है और काफ़ी इंपॉर्टेंट जो टॉपिक है वो सब कराए जा रहे हैं। ये वीडियो आने में थोड़ा कुछ टाइम लग गया, कुछ देरी हुई है, इसके लिए माफ़ी चाहता हूँ। आज हम करेंगे Uttarakhand Gk class notes का पार्ट 26 और वन लाइनर के माध्यम से हम आज एक टॉपिक कवर करेंगे। देखिए यहाँ से हमें आपको क्वेश्चन देखने को मिलेगा आंदोलन के बारे में। उत्तराखंड के जितने भी एग्जाम होते हैं सब में पूछ लिया जाता है। तो सबसे इंपॉर्टेंट है डोला पालकी आंदोलन। डोला पालकी आंदोलन किसने शुरू किया था? जयानंद भारती। तो डोला पालकी आंदोलन किसने शुरू किया? जयानंद भारती ने। तो इसको याद करने की मैं ट्रिक बता देता हूँ। डोला पालकी, देखिए डोला, डोला से आपको समझ आ गया होगा कि शादी की बात है। तो डोला पालकी आंदोलन, जया, किसकी शादी हुई? जया की। जया की शादी हुई तो डोली उठी, तो डोला पालकी जयानंद, जयानंद भारती। डोला पालकी आंदोलन किसका हो गया? जयानंद भारती। उसके बाद आपका मिश्रित वन खेती मॉडल, मिश्रित वन खेती मॉडल जगत सिंह चौधरी। देखिए मिश्रित वन खेती मॉडल, इसको इसको आप याद करने की ट्रिक है कि लोग जब खेती करने जाते हैं तो सुबह सुबह जाते हैं और जब सुबह जागते हैं तभी उन पर उनको जो है खेत में जाना होता है। सुबह को जल्दी जागेंगे तो जल्दी ही खेत में जाएंगे। तो मिश्रित वन खेती मॉडल किसने दिया था? जगत सिंह चौधरी। जागने से याद रखना है जगत सिंह चौधरी। उसके बाद है दूधा तोली लोक विकास संस्थान, ये किसने स्टार्ट किया था? दूधा तोली लोक विकास संस्थान सच्चिदानंद भारती। तो ये किसने किया था? सच्चिदानंद भारती ने। देखिए आपको याद रखने का इसको जो तरीका है वो है दूधा तोली। भाई देखिए नाप तोल जो भी लोग करता है वो सच्चा होता है, क्योंकि अगर कोई नाप तोल में गड़बड़ी करेगा तो लोग उसके बाद दोबारा लेने के लिए नहीं आएंगे। तो जो दूध सही तोलेगा वो आदमी क्या होगा? सच्चा होगा। तो इस तरह याद रखेंगे इसको। दूधा तोली लोक विकास संस्थान की स्थापना किसने की थी? सच्चिदानंद भारती ने। उसके बाद हो जाएगा शिल्पकार आंदोलन। शिल्पकार आंदोलन किसने किया था? हरिप्रसाद टमटा ने। तो इसको कैसे याद रखेंगे? शिल्पकार यानी कि शिल्पी की कार कैसी है? हरिप्रसाद। पहले कार को क्या कहते थे? टमटम भी कह देते थे। तो शिल्पकार आंदोलन के जनक कौन है? हरिप्रसाद टमटा। तो शिल्प की कार कैसी है? हरे रंग की है। और कार को क्या बोलते हैं? टमटम। तो हो गई शिल्पकार आंदोलन किसने किया था? हरिप्रसाद टमटा ने। देखिए आपको मैं साथ साथ याद कराता जा रहा हूँ, एक आसान सी ट्रिक है ये, एक बार देख लेंगे तो आपकी जो है दिमाग में सेट हो जाएगी। उसके बाद आपका हिमालयन वन्य जीव संस्थान उन्नीस सौ चौहत्तर, तो ये किसने करा था? कल्याण सिंह रावत।
तो हिमालयन वन्य जीव संस्थान जो उन्नीस सौ चौहत्तर में बना था उसका संस्थापक कौन थे? कल्याण सिंह रावत। देखिए हिमालयान, हिमालयान यानी कि यान, हिमालयान, हिमालय पर कैसे जाते हैं? यान से, यान होता है एरोप्लेन। तो हिमालयन वन्य जीव संस्थान की स्थापना की थी कल्याण सिंह रावत ने। इसके बाद है डालियों का दगड़िया संगठन संगठन एवं दशोली ग्राम स्वराज मॉडल उन्नीस सौ चौहत्तर, उन्नीस सौ चौंसठ। तो इसकी करी थी चंडी प्रसाद भट्ट ने। डालियों का दगड़िया संगठन एवं दशोली ग्राम स्वराज मॉडल उन्नीस सौ चौंसठ, ये करी थी चंडी प्रसाद भट्ट ने। मानव उत्थान सेवा समिति, ये करी थी सतपाल महाराज ने। मानव का उत्थान, देखिए मानव का उत्थान जो करते हैं वो महाराज ही करते हैं। अपनी प्रजा का उत्थान कौन करता है? महाराज। तो इसकी स्थापना करी थी सतपाल महाराज ने। उसके बाद मैती, मैती किसने करी थी? कल्याण सिंह रावत। तो आपको कल्याण सिंह यान से एक और याद आ जाएगा कि हिमालयन की, हिमालयन वन्य जीव संस्थान जो उन्नीस सौ चौहत्तर में बना था उसकी भी कल्याण सिंह रावत ने, यान से याद हो जाएगा आपको। मैती आंदोलन की भी कल्याण सिंह रावत ने करी थी। इसके बाद लोक संस्कृति संग्रहालय, लोक संस्कृति संग्रहालय यशोधर मठपाल। इसके बाद देखिए कुमाऊं राष्ट्रीय मोर्चा का गठन पीसी जोशी। कुमाऊं राष्ट्रीय मोर्चा, कुमाऊं का जब राष्ट्रीय मोर्चा था उसका गठन किसने किया था? पीसी जोशी ने। उसके बाद देखिए उत्तरांचल उत्थान परिषद का गठन सोबन सिंह जीना। देखिए उत्तरांचल का उत्थान, उत्थान यानी कि इसको जो है बढ़ावा देना, उठाना। तो अगर किसी को उठाना होता है तो जीने से ऊपर जाना पड़ता है, ऐसे याद रख सकते हैं इसको। तो उत्तरांचल को सोबन सिंह जीना ने जीना लगाकर उसका उत्थान किया था। तो उत्तरांचल उत्थान परिषद का गठन किसने जीना लगाया था? सोबन सिंह जीना ने, ऐसे याद रख सकते हैं इसको। इसके बाद गढ़देश सेवा संघ उन्नीस सौ अड़तीस का गठन, बाद में नाम इसका क्या हुआ था? हिमालय सेवा संघ। तो ये क्या था? श्रीदेव सुमन ने। गढ़देश सेवा संघ, तो इसका क्या था? श्रीदेव सुमन। टमटा सुधार सभा उन्नीस सौ पाँच का गठन किया था मुंशी हरिप्रसाद ने। देखिए टमटा सुधार, टमटाओं का सुधार किसने करा था उन्नीस सौ पाँच में? मुंशी जी ने, मुंशी हरिप्रसाद ने। तो सुधार मुंशी का काम होता है कि वो जो है लेखा जोखा होता है उसका हिसाब रखते हैं। इसी प्रकार जो है टमटाओं का सुधार भी मुंशी हरिप्रसाद टमटा ने करा था। इसका देखिए श्री भुवनेश्वरी महिला आश्रम, भुवनेश्वरी महिला आश्रम का गठन किसने किया था? स्वामी मनमंथन। देखिए भुवनेश्वरी महिला आश्रम, भुवनेश्वरी महिला आश्रम इसका करा था स्वामी मनमंथन ने। इसके बाद रक्षा सूत्र आंदोलन के जनक, रक्षा सूत्र, रक्षा सूत्र आंदोलन, देखिए रक्षा को आप याद रख सकते हैं रक्षाबंधन से, जो रक्षाबंधन में भाई बहन की रक्षा करता है, उसी तरह से आपका रक्षा सूत्र आंदोलन के जनक कौन हो गए? सुरेश भाई। इसके बाद हैप्पी क्लब है, हैप्पी क्लब क्या है? इंपॉर्टेंट है, 1903 में इसका गठन हुआ था और जीबी पंत, गोविंद वल्लभ पंत ने इसका गठन किया था हैप्पी क्लब का 1903 में। हिमालयन पर्यावरण अध्ययन और संरक्षण संस्थान यानी कि हैस्को 1979 में इसकी स्थापना हुई थी अनिल जोशी जी ने। तो हिमालयन पर्यावरण अध्ययन जिसकी स्थापना 1979 में हुई थी अनिल जोशी जी ने की थी, क्योंकि जोश होता है तभी हिमालय पर लोग चढ़ पाते हैं, तो ऐसे याद रख सकते हैं कि अनिल जोशी हैं कोई जिन्हें जोश आया तो हिमालय पर चढ़ गए और पर्यावरण का अध्ययन किया हिमालय पर जाकर 1979 में। इसके बाद है the divine life society by Yoga Vedanta forest academy Rishikesh, जो फॉरेस्ट अकेडमी है ऋषिकेश में की, इसका उद्घाटन मतलब इसका, इसका जो है इसकी स्थापना करी थी स्वामी शिवानंद ने। उसके बाद नैनीताल में पहाड़ संस्था, नैनीताल में एक पहाड़ संस्था है जिसकी स्थापना किसने की थी? शेखर पाठक। लेकिन नैनीताल और नैनीताल में पहाड़ संस्था, नैनीताल में जो पहाड़ संस्था है उसकी शेखर पाठक ने स्थापना की थी। तो ये थे इंपॉर्टेंट वन लाइनर, यहाँ से आपको क्वेश्चन किसी ना किसी एग्जाम में देखने को मिलेगा। उत्तराखंड की और क्लास लेने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और हमारे साथ बने रहें। धन्यवाद।